गुप्तेश्वर जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका। लेकिन अब डीजीपी के आगे पूर्व लगाना पड़ रहा है और लोग पूछ रहे हैं कि गुप्तेश्वर जी अब क्या करने वाले हैं। जो मामला पटना में एक एफआईआर के साथ शुरू हुआ था और आपका VRS लेना, किस तरह के संकेत हैं गुप्तेश्वर जी?
अंजना, मेरे VRS को आप सभी मीडिया के लोगों से मैं इंटरेक्ट करता हूं, लोग यही बात पूछते हैं। मेरे VRS को तो मैंने कल फेसबुक लाइव किया था, अगर किसी को समय है तो उसको पूरा सुन ले तो उसको माजरा समझ आ जाएगा। मेरे VRS को सुशांत के केस से जोड़ने की कोई ज़रूरत ही नहीं है। मैं डीजीपी था, डीजीपी की जो ड्यूटी थी वो मैंने किया। क्योंकि partial cause of action Patna में बनता था, मैंने केस कर दिया। इसमें क्या बुरा किया, क्या गलत किया, क्या अनकॉन्स्टिट्यूशनल किया? अब तो माननीय सर्वोच्च न्यायालय कह दिया कि जो किया वो सही था। मैंने टीम भेज दी थी मुंबई में इन्वेस्टिगेशन करने के लिए, जिसको जलील किया गया, बेइज्जत किया गया, केस नहीं देखने दिया गया, कोई साक्ष्य नहीं दिए गए। वो भी मैंने जो टीम भेजी वो भी क्या गलत किया? माननीय सर्वोच्च न्यायालय तो नहीं कहा कि वो गलत किया। मैंने बेटर कोऑर्डिनेशन के लिए एक आईपीएस ऑफिसर को भेज दिया, किस तरह मध्य रात्रि में जाकर चोर की तरह उसको ठप्पा लगाकर क्वारंटीन किया गया, ये पूरी दुनिया ने देखा है। उस स्टोरी को मैं रिपीट नहीं करना चाहता हूँ। तो उसके बाद मेरे पास क्या ऑप्शन था? I am trying to contact Mumbai police commissioner and he is not available. हम डीजीपी से बात करना चाहते हैं, वो नहीं अवेलेबल हो रहे हैं, कोई एसएमएस का जवाब नहीं दे रहा। मैं एसीएस होम को कह रहा हूं कि आप अपने काउंटर पार्ट से महाराष्ट्र में बात करिए, वहां के एसीएस होम हमारे एसीएस होम का फ़ोन नहीं उठा रहे हैं, मैसेज नहीं दे रहे हैं। कंप्लीट कम्युनिकेशन चैनल को ब्रेक कर दिया गया, ख़त्म कर दिया गया। और मेरा लड़का वहाँ पर क्वारंटीन है, उसको हाउस अरेस्ट करके रखा गया है, 4 और हमारे लोग फंसे हुए हैं। तो पैनिकी तो होगी। मेरे पर नैतिक दबाव था, मेरे फोर्स का दबाव था। मैंने हंगामा शुरू किया उसके बाद मुंबई पुलिस के खिलाफ कि जो आप कर रहे हैं अनइथिकल है, अनप्रोफेशनल है, गलत है, नहीं करिए। और हंगामा शुरू किया। दूसरे दिन उन्होंने छोड़ा माननीय सुप्रीम कोर्ट के हस्तक्षेप से और प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दिया पहली बार। और प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहा कि हम नहीं देंगे आपको, आपको राइट नहीं है, आपको जुरिस्डिक्शन नहीं है, आप भागिए, आपको हम नहीं अनुसंधान करने देंगे, हम आपको नहीं कोई डॉक्यूमेंट देंगे, कोई एविडेंस नहीं देंगे। अब मेरे पास रास्ता क्या बचा? सुप्रीम कोर्ट में वो लोग गए, हम तो गए नहीं। और जब सुप्रीम कोर्ट ने वर्डिक्ट दे दिया कि केस जो किया वो सही था, इन्वेस्टिगेशन कर रहे थे वो भी सही था, सीबीआई को जी रिफर कर दिया गया वो भी सही था, तो अब तो उस पर डिबेट ही नहीं होनी चाहिए। अब इसका लाभ किसको मिला, इससे नुकसान कौन हो रहा है, वो अलग विषय है, उस पर डिबेट अलग विषय है। लेकिन gupteshwar pandey को VRS लेने की जरूरत पड़ गई, एसएसआर केस से इसको क्यों टैग करते हैं आप? अपने से कहूंगा तो बुरा लगेगा अंजना, लेकिन जो लोग बिहार के हैं वो जानते हैं कि gupteshwar pandey को अगर चुनाव बिहार में लड़ना हो तो ऐसे किसी बहाने की जरूरत नहीं है।
gupteshwar pandey को जनता इतना प्यार करती है कि वो कहीं से भी अगर चुनाव में जाना चाहे तो जा सकते हैं और चुनाव जीत कर वो बहुत छोटी चीज है ये चुनाव तो, चुनाव के लिए थोड़ी, चुनाव से और मेरे VRS से SS case को वो लोग जोड़ दें जी,
नहीं, gupteshwar pandey जी, मैं अगले, हाँ हाँ, मुझे ऐसा लग रहा है कहीं मैं अगले बिहार के गृह मंत्री से तो नहीं बात कर रही हूँ, बिहार के गृह मंत्री से तो नहीं बात कर रही हूँ, अगले बिहार के गृह मंत्री।
जो जोड़ रहे हैं बहुत छोटी बुद्धि के लोग हैं। देखिए ये अंजना, तुम अंजना जो बोल रही हो ये महाराष्ट्र से किसी ने बोला था, जीबे था उनका, व्यंग था उनका, लेकिन किसके किस्मत में क्या है कौन जानता है अंजना। मैं तो गरीब का बेटा हूं, आपने मेरी स्टोरी सुनी होगी। मेरा बाप अनपढ़ था, मेरी माँ अनपढ़ थी, मेरे बाबा अनपढ़ थे, मेरी दादी अनपढ़ थी, मेरे परदादा अनपढ़ थे। मैं पहला आदमी 4 पीढ़ियों में हूं जो स्कूल गया, वो भी 7 साल की उम्र के बाद, और बोरा झोरा उठा करके गांव के झोपड़ी के स्कूल में पढ़ करके और संघर्ष करके यहाँ तक पहुंचा हूं, डीजीपी तक। तो किसके किस्मत में कौन जानता है? कोई जब मैं पैदा हुआ कोई जानता था इस गाँव से कोई लड़का जाएगा और जा करके बिहार का प्रदेश का डीजीपी बन जाएगा और उसको पूरा देश एक दिन जानेगा? मैं तो ऐसे ही गांव में रहता था, ढिबरी में। ढिबरी समझती हो आप, बिहार की हो तो ढिबरी आप जानती हो कि वो खाली बोतल में किरासन डाल करके और कागज कपड़े की बत्ती जला करके और माचिस से लगा करके मेरी माँ देती थी तो रात में पढ़ता था।
बिल्कुल जी।
वही वही पढ़ाई करके मैं निकला, कभी कोचिंग नहीं किया, कभी कुछ नहीं किया। और उतने हमारे घर में कोई कलेक्टर, कमिश्नर, जज, मास्टर तो कोई नहीं है। गरीब का बेटा हूं और संघर्ष करके यहां तक पहुंचा हूं, मेरा कोई गॉडफादर तो नहीं है। तो मैं यहां तक जब पहुंचा हूं तो मेरे अंदर लड़ने का मादा है। किसी को ट्रोल करने से, गाली देने से, जीबे फेंकने से मैं डरने वाला, हताश होने वाला थोड़े हूं। मैं इसने सुशांत के लिए लड़ी, मैं इमोशनल हूं सुशांत के बारे में क्योंकि बिहार का बेटा था। मैं उसके बाप की आंखों में आंसू देखता हूं, 74 साल के आदमी, बूढ़े, बीमार, लाचार, जिसका सब कुछ लूट गया, तो मेरा रोम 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 तड़पने लगता है। मैं उसने भी जिस दिन गया और उसके बाप की हालत देखी थी तो आपको विश्वास है, कहना भी अच्छा नहीं लगता है, जितना उसके पिता रो रहे थे उससे ज़्यादा मैं रो रहा था।
अब देखिए, शिवसेना की तरफ से जो सांसद है उनकी प्रियंका चतुर्वेदी, उन्होंने एक लाइन लिखी, उन्होंने कहा कि चुनाव लड़ना है तो साहस और सत्य पर लड़िए, इस गुप्त तरीके से किसी की दुर्भाग्यपूर्ण मौत से अपने कैंपेन की शुरुआत करना दुखदाई है, दुर्भाग्यपूर्ण है। क्या जवाब होगा gupteshwar pandey जी का? क्योंकि गुप्तेश्वर जी आप दहाड़ कर बोलते हैं, ऐसे आरोप पर क्या जवाब होगा?
मैं उनको बता देता हूं कि मेरे कैंपेन में देखिए वो मैं क्या जवाब दूं, ऐसे लोगों का जादू, उन लोगों की चूलें हिली हुई हैं, चूलें हिली हुई हैं उन लोगों की, उनके अंदर दहशत का माहौल है।
जी
आज बॉलीवुड हिल रहा है, आज रिया जी जेल गई, जो इमोशनल वीडियो बना करके भेजती थी, सत्यमेव जयते, तो सत्यमेव जयते तो अब हो रहा है। तो जब सत्यमेव जयते हो रहा है तो छटपटाहट है, बेचैनी है। अरे gupteshwar पांडेय ने ये क्या कर दिया, कहां से कहां पहुंचा दिया। अरे 14 जून को सुशांत की मौत होती है, 21 जून तक तो मामला दफन हो जाता है। मुंबई के किसी इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में, किसी प्रिंट मीडिया में और देश के किसी अखबार में 21 जून के बाद है क्या कोई सुशांत का समाचार? कहां से गड़ा मुर्दा इसने उखाड़ दिया? ये कौन है गुप्तेश्वर नालायक पापी? ये कौन है बिहार का डीजीपी जिसने इस गड़े मुर्दे को उखाड़ दिया, एफआईआर कर दिया, टीम भेज दिया, इन्वेस्टिगेशन करने लगा। हम लोगों ने क्वारंटीन किया तो इतना हंगामा मचा दिया कि मुंबई पुलिस की इज्जत कट गई। और नहीं तो बिहार के मुख्यमंत्री को अपना अनुशंसा भेज करके सीबीआई को दे दिया और सुप्रीम कोर्ट में हम लोगों को जाना पड़ा तो सुप्रीम कोर्ट ने वर्डिक्ट उसके पक्ष में दे दिया। ये अकेला आदमी पूरा तबाह कर दिया, शिवसेना तबाह। उनके अंदर तो आग लगी है, बेचैनी लगी है। मैं तो सोचता हूं मैं उधर आऊं तो मुझे वो मेरा गला काट देंगे, मुझे गोली मार देंगे। मैं तो समझता हूं मेरे लाइफ पर खतरा है, उनके अंदर जितना जहर दिखता है। सुशांत के केस से मेरे को gupteshwar पांडेय बिहार के किसी भी असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी से लड़ करके चुनाव अकेले इंडिपेंडेंट जीत सकता है। आकर के सर्वे कराएं मैडम, इंडिपेंडेंट।
क्योंकि आपने हमेशा कहा था कि वर्दी और टोपी है, मैं एक दायरे में रहकर ही बात कर सकता हूं। आज जब ये ड्रग्स का रैकेट, क्योंकि मैं अभी आऊंगी bihar election पर, कास्ट इक्वेशन पर, सब पर आऊंगी सर, पहले ये मुंबई पुलिस की जरा बात हो जाए। अब ये ड्रग्स रैकेट खुल रहा है, बॉलीवुड के ए लिस्टर्स एनसीबी के रडार पर हैं, व्हाट्सएप चैट रोज आ रहा है, माल है क्या? क्या इन सब पर ढक्कन लगाने के लिए ही पूरे मामले को दबाया जा रहा था? सवाल सीधा पूछ रही हूं आपसे गुप्तेश्वर जी।
और जवाब सीधा दे रहा हूं मैं अंजना कि क्या मुंबई पुलिस को पता नहीं था कि ड्रग का रैकेट चलता है बॉलीवुड में और वो आज से चल रहा है? और मैं ये पूछता हूं, क्या यह सच नहीं है? मुंबई पुलिस को जवाब देना चाहिए, क्या यह सच नहीं है कि इतना बड़ा ड्रग रैकेट बिना पुलिस के एक्टिव कॉनाइवेंस के नहीं चल सकता? क्या यह सच नहीं है? मुंबई पुलिस ने क्या किया आज तक इस ड्रग रैकेट को तोड़ने के लिए? यह 25 साल से चल रहा है, कोई नया नहीं है। किस ड्रग सिंडिकेट को के मेंबर को पकड़ा? क्या मुंबई पुलिस के पास आज तक एक सूची भी है, एक लिस्ट भी बना करके रखा है जो हम लोग प्रिलिमिनरी इन्वेस्टिगेशन के लिए करते हैं?
एक सूची भी बना कर रखा है कि कौन कौन वहां के बड़े लोग हैं जिनका ड्रग पेडलर के साथ या ड्रग का रैकेटियर्स के साथ उनका संबंध है।
कौन हिम्मत करेगा सर?
वो लिस्ट भी उनके पास नहीं है।
उस रैकेट पर कौन हाथ रखेगा?
लिस्ट होगी लेकिन वो लिस्ट दिखाएंगे नहीं आपको।
देश की संसद में रवि किशन ने कहा, गुप्तेश्वर जी, देश की संसद में रवि किशन ने उठाया है पूरा मामला। नवनीत राणा है अमरावती से सांसद, वो कह रही हैं नेताओं के बच्चों से लेकर अधिकारियों के बच्चों से लेकर पूर्व पुलिस अधिकारियों के बच्चों तक सब रैकेट में शामिल हैं।
मैं
अलग अलग पार्टी के कॉर्पोरेटर्स से लेकर पॉलिटिशियंस सबके बारे में कह रही है जांच होनी चाहिए। क्या पूरा सच सामने आएगा? और क्या आप सीधा आरोप लगा रहे हैं कि मुंबई पुलिस के कनाइवेंस से ये रैकेट, ये सिंडिकेट चलता है?
सही कह रही हैं, सही कह रही हैं वो अंजना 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 वो सही कह रही हैं, मैं उसको इंडोर्स करता हूं। रवि किशन ने जो कहा वो सही बोल रहा है, मैं उसको इंडोर्स करता हूं। और मैं इन दोनों नेताओं को सलाम करता हूं कि इतनी साफगोई के साथ और इतनी हिम्मत के साथ कोई बोला है तो वो स्वागत योग्य है। और यही एक सवाल है। और बिना राज्य सरकार के एक्टिव कॉपरेशन के, बिना मुंबई पुलिस के एक्टिव कॉपरेशन एनसीबी कर रही, बहुत अच्छा काम कर रही, बहुत सिस्टमेटिक ढंग से काम कर रही, बहुत लोगों की गर्दन तक वो पहुंचेगी भी। लेकिन अगर मुंबई पुलिस का एक्टिव सहयोग नहीं मिलेगा तो जिन बड़ी बड़ी मछलियों की बात हम कर रहे हैं, उन बड़ी बड़ी मछलियों तक पहुंचने में एनसीबी को भी व्यवहारिक कठिनाई हो सकती है। इसमें बहुत तरह के लोग हैं, जिसकी बात आपने की है उसको मैं रिपीट नहीं कर रहा हूं। और अगर ठीक से ये ऑपरेशन किया जाए, और ड्रग की बात एक और सुन लो अंजना, ड्रग का अपराध से बहुत तगड़ा रिलेशन है, बहुत घनिष्ठ रिलेशन है। ड्रग के नशे में बड़े बड़े अपराध होते हैं, हत्याएं होती हैं, बलात्कार होता है, बहुत तरह के अनैतिक आचरण होते हैं। और ये ड्रग माफिए ऐसे वैसे छोटे मोटे लोग नहीं होते हैं, इनको कंट्रोल करने वाले लोग दुबई में बैठते हैं, बाहर बैठते हैं। तो जहां ड्रग का मामला आया वहां आर्म्स का मामला भी है, प्रोहिबिटेड बोर के जो हथियार होते हैं आर्म्स का मामला भी है। और ये देश की सुरक्षा के लिए भी बहुत खतरनाक बात है, ये बहुत सीरियस बात है।
लेकिन सर गुप्तेश्वर जी, सर माफी के साथ आपको टोकते हुए सर एक काउंटर सवाल कर रही हूं।
और आज एनसीबी जब घुस गया है तो कितनी बेचैनी वहां है बॉलीवुड में, आप नेताओं में भी बेचैनी है, बॉलीवुड में भी बेचैनी है
हाँ, एक सवाल कर रही हूं। देखिए, ये जितने भी लोग हैं अब यही कह रहे हैं कि
और चारों ओर बेचैनी है। और ये बेचैनी इसलिए है कि हम जी
ये हैश, ये मारिजुआना, ये तो बहुत कॉमन चीज है, इस पे छोटी छोटी चीजों पे आप लोग ये बवंडर बनाया जा रहा है, ये विच हंट हो रहा है। अब गांजा, हैश, इस तरह की चीजों पर, ये तो केमिकल ड्रग्स नहीं है, इनको लेकर इतना बवाल क्यों रचा जा रहा है? इस पर क्या जवाब होगा? बड, गांजा, हैश, ये तो सारे नाम, सीबीडी ऑयल, ये सब कौन सी बड़ी चीज हो गई जो आप लोग इतना बवंडर कर रहे हैं, ये बोला जा रहा है गुप्तेश्वर जी।
आपको पता नहीं है अंजना कि जिस दिन ये केस एनसीबी, जिस दिन पिक्चर में, आप क्या समझते हैं ये ड्रग लेने वाले को, ड्रग पेडलर्स को, ड्रग रैकेटियर्स को, ड्रग के सिंडिकेट के लोगों को आप बेवकूफ़ समझते हैं? ये बड़े होशियार लोग हैं और उनका पूरा सिस्टम बना हुआ है। एनसीबी को मामला जाने के दिन से आप अनुसंधान करिए, उस दिन से अलर्ट हो गए ये लोग। इनको मौका मिला, आज भी मौका है। उसमें सहयोग कौन कर रहा है उनको बचने में, बचाने में, उनके सामान को छुपाने में, ये भी अनुसंधान का विषय होना चाहिए। और निकलेगा, इसी से निकलेगा। अब उनको मालूम है कि तलवार हमारी गर्दन पर लटक गई है। इसमें बड़े बड़े खुलासे होंगे और बड़े बड़े बड़ी बड़ी रिकवरीज भी होंगी। धीरज रखना चाहिए। ये बहुत ही शातिर लोग हैं जो ड्रग के धंधे में हैं और उनमें समय लगेगा, लेकिन एक एक लोग उसमें बेनकाब होंगे, मुझे इसका पूरा विश्वास है।
अभी कुछ देर पहले ही खबर आई थी कि 50 बॉलीवुड से जुड़े हुए लोग हैं जो रडार पर हैं एनसीबी के। ये बताता है कि किस तरह से ये सिंडिकेट हावी हो गया है। दो स्टार सर, अक्षरा सिंह भोजपुरी भी वो एक्टिंग करती हैं, अक्षरा सिंह, बीते दिन हर्षिता कश्यप, दो मेरे साथ एक्टर्स थे, दोनों ने मुझे लाइव शो में बताया कि सेट्स पर कोजी सर्कल्स बने होते हैं जो कोनों में अलग अलग जगहों पर ड्रग्स कर रहे होते हैं।
ठीक बताया अक्षरा ने। अक्षरा से मेरी भी बात हुई थी, वो बिहार की बेटी है, वो बताती है मुंबई में क्या होता है। और उससे आप बात करिए, अगर सच में दिल खोल करके आपको बताए तो उसको बहुत जानकारी है किस किस तरह से लोग करते हैं। लेकिन वही हिम्मत होनी चाहिए। ये छोटे छोटे कलाकार हैं, बिहार के कलाकार हैं, ये तो ऐसे ही मुंबई में डरे हुए हैं, लेकिन ऐसे माहौल में अगर रवि किशन ने ये आवाज़ उठाई है तो मैं उसको सलाम करता हूं, मेरा फुल सपोर्ट है। और ड्रग के माफियों के खिलाफ इस जंग में अब ये निवर्तमान gupteshwar pandey खुल करके उतरने वाला है, ये भी मैं बता देता हूं। और उसके बाद लड़ाई कितनी दिलचस्प होती है उसको आप देखना अंजना।
ये कौन बचा रहा था सर इस सिंडिकेट को? मुंबई के इस सिंडिकेट को अभी तक कौन बचा रहा था?
कहीं भी जो सत्ता में लोग होते हैं, जो पावर में जो लोग होते हैं, वहाँ की पुलिस होती है, वहाँ के प्रशासन के लोग होते हैं, उनकी मर्जी के बिना, उनकी एक्टिव सहमति के बिना, कॉपरेशन के बिना इतने लंबे समय से इतना बड़ा ड्रग का रैकेट कैसे चलेगा अंजना? इतना इतना इतना, इतना बड़ा भोला सवाल है ये, कैसे चलेगा?
अगर पटना शहर में ड्रग का रैकेट 25 साल 50 साल से चल रहा है, इतने बड़े बड़े लोग उसमें शामिल हैं, स्मूथली अगर चल रहा है तो कहीं ना कहीं से हमारा प्रोटेक्शन जरूरी है। बिना हमारे प्रोटेक्शन के, बिना सत्ता के प्रोटेक्शन के कहीं कहीं ये चल नहीं सकता इतने लंबे समय तक। मिक्स है।
रवि किशन ने जब बोला तो जया बच्चन जी ने देश की संसद में ही खड़े होकर कहा कि हाईएस्ट टैक्स पेयर्स वहां के हैं, सबसे ज्यादा कंट्रीब्यूशन होता है, पूरी दुनिया में हमारा नाम है, और ऐसे में जो जिस थाली में खा रहे हैं उसी में छेद कर रहे हैं। नाम नहीं लिया लेकिन वो रवि किशन और कंगना दोनों को कह रही थी। अब कौन थाली में छेद कर रहा है? क्या ये थाली में छेद करना है, ड्रग्स की जांच करना?
मैं तो उनका बड़ा सम्मान करता हूं, मैं उनका बड़ा सम्मान कर रहा हूं, लेकिन ड्रग पर और ड्रग एडिक्ट पर और ड्रग पेडलर पर और ड्रग के रैकेटियर्स पर अगर कोई आवाज उठाता है तो वो थाली में छेद करना कैसे उसको कहेंगे? आप बताओ अंजना, कैसे कहेंगे? एक सच्चाई के लिए आवाज उठाया है कोई, या तो मुंबई पुलिस अपने यहां से एक जो हम कहते हैं पॉलिटिकल भाषा में श्वेत पत्र जारी कर दे कि मुंबई में कोई ड्रग रैकेटियर काम नहीं करता, कोई ड्रग पेडलर नहीं है और कोई ड्रग एडिक्ट नहीं है और मुंबई में कोई भी ड्रग का धंधा होता नहीं है। करे हिम्मत हो तो, और हिम्मत नहीं है तो एनसीबी जो कर रही है उसमें सहयोग करे। ड्रग का धंधा होता है, ड्रग का रैकेट है और उसके तार बाहर से भी जुड़े हैं, बड़े बड़े माफियाओं से जुड़े हैं और बहुत ही स्ट्रांग कनेक्शन है। मुंबई पुलिस को तो this is the right time कि उनको हीरो बनना चाहिए। वहां के पुलिस कमिश्नर को आकर के बोलना चाहिए कि ड्रग का रैकेट है बॉलीवुड में और हम एनसीबी जो कर रही है उसका स्वागत करते हैं, हम एनसीबी के साथ मिल करके इस ड्रग रैकेट को ध्वस्त करेंगे। उसी दिन हीरो हो जाएंगे वो और मुंबई पुलिस की जय जयकार होने लगी।
देखिए, आप तो खुलकर बोलते हैं, जब विकास दुबे कानपुर वाला भागा था, फरार था, तब आप वहां पर दहाड़ रहे थे और आपने तब भी कहा था कि ये कास्ट वाली पॉलिटिक्स और उसके कास्ट की वजह से कोई समर्थन करे क्रिमिनल्स का, ये गलत है। तब कुछ लोग थे जो आप पर सवाल खड़ा कर रहे थे, लेकिन आपने खुलकर बोला। लेकिन अगर आप राजनीति में कूदेंगे तो कास्ट इक्वेशन पर सोच समझकर बोलना पड़ेगा। गुप्तेश्वर जी, तैयारी पूरी है इसके लिए?
अंजना, एक बात बताता हूं, सुनो ध्यान से सुनो, गंभीर बात बोल रहा हूं। क्या कारण है, बिहार के कंटेस्ट में भी सोच सकती हो और पूरे देश के कंटेस्ट में भी इसको देख सकती हो। क्या कारण है कि 1974 के जयप्रकाश नारायण के संपूर्ण क्रांति के आह्वान के आलोक में जो एक व्यापक सामाजिक जनाधार वाला आंदोलन उभरा, उस तरह का उसके बाद आज तक उतना व्यापक सामाजिक जनाधार वाला आंदोलन बिहार में खड़ा ही नहीं हुआ और मुझे जहां तक याद है बिहार से बाहर भी नहीं खड़ा हुआ। क्यों? सामाजिक व्यापक सामाजिक जनाधार का मतलब जिसमें जात का बंधन टूट गया हो, मजहब का बंधन टूट गया हो, हर जात के हर मजहब के लोग एक मंच से आकर के व्यवस्था परिवर्तन के लिए एक साथ खड़े होकर के आंदोलन में कूद पड़े हों। तो इस तरह के व्यापक जनाधार वाला कोई आंदोलन अगर 74 के बाद नहीं खड़ा हुआ तो इस पर विचार किया है कि उसका कारण क्या है। सिविल सोसाइटी डिवाइडेड है। Civil society divided on caste line, on communal line, on party line.
बिल्कुल,
Civil society divided है।
हाँ
यहाँ तो जात के नाम पर मुखिया अपनी जात का चाहिए, सरपंच अपनी जात का चाहिए, विधायक अपनी जात का चाहिए, मंत्री अपनी जात का चाहिए, मुख्यमंत्री अपनी जात का चाहिए, प्रधानमंत्री अपनी जात का चाहिए।
बिल्कुल, हाँ।
अरे हजारों जातियां हैं, हजारों उपजातियां हैं इस देश में। अगर हर आदमी ऐसे सोचने लगे कि हर महत्वपूर्ण पद पर हमारी ही जात का आदमी बैठे तो ये देश कहाँ जाएगा, ये समाज कहाँ जाएगा, हम कैसे बन पाएंगे, जापान की तरह बन पाएंगे?
तो इसको आप कैसे बदल दीजिएगा? इसको कैसे बदल दीजिएगा?
नागासाकी हिरोशिमा में 1942 में एटम बम गिरा था।
इसको gupteshwar pandey जी कैसे बदल देंगे?
दुनिया में मैं जी कोई नहीं सोच सकता था कि जापान अपने पैरों पर खड़ा होगा, लेकिन खड़ा हुआ। बदलेंगे हम ये सिविल सोसाइटी, यही तो मेरा पर्पस है। राजनीति में जाऊंगा जाऊंगा जाऊंगा, अगर तो यही लेकर के मिशन जाऊंगा, अगर ये नहीं कर पाया तो मेरे राजनीति में जाने का मतलब क्या है? डिवाइडेड सिविल सोसाइटी को ट्रेंड करना है, लोक जागरण फैलाना है। ये लोक जागरण के माध्यम से कि आप इंसान को देखो, अच्छे आदमी को देखो, और ये लोक जागरण नहीं रहने के लिए सामाजिक चेतना में गिरावट आने के कारण भारी भारी अपराधी सक्रिय राजनीति में घुस करके हाउस में चले जाते हैं, जिन पर चोरी के, हत्या के, बलात्कार के, अपहरण के पचासों मुकदमे हैं। ऐसे लोग जात के नाम पर वोट लेकर के और हाउस में घुस जाते हैं और नेता बन जाते हैं और मंत्री भी बन जाते हैं।
जी
ये इससे बड़ा दुर्भाग्य क्या है व्यक्ति का? जब समाज चेतना में गिरावट आएगी तो सामूहिक चेतना में गिरावट आएगी, सामूहिक चेतना में जब गिरावट आएगी तो राष्ट्र की सामूहिक चेतना में भी गिरावट आएगी।
जी जी,
ये गिरावट दिख रही है। जनता को केवल जगाने की जरूरत है, जनता सब कर लेगी, जनता सब कर लेगी।
हाँ हाँ।
जनता में अथाह शक्ति है, जनता को जगाने की जरूरत है। लेकिन ये काम करेंगे हम, जनता को जगाएंगे।
नमस्कार, मैं हूं अंजना ओम कश्यप। हमें उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। लेटेस्ट खबरों के लिए यूं ही देखते रहिए aaj tak, और इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।